कोरबा में एक पति ने पत्नी की चरित्र शंका को लेकर हत्या कर दी। घटना बालकोनगर थाना क्षेत्र स्थित भद्रापारा के अंबेडकर चौक की है, जहां आरोपी नरेंद्र अनंत और उसकी पत्नी पन्नाबाई सहित दो बच्चे एक ही कमरे में सो रहे थे। आरोपी नरेंद्र ने पहले तो कमरे में अंदर से ताला लगा लिया, फिर पत्नी को उठाया और उसके सिर पर रोटी बनाने वाले तवा से ताबड़तोड़ हमला कर दिया। उसके बाद भी पत्नी को जिंदा देख उसके गले को दबाकर उसे मौत के घाट उतार दिया। घर में मौजूद बच्चों ने मां को बचाने का प्रयास किया, लेकिन उन पर भी हमला कर उन्हें घायल कर दिया। घटना की जानकारी लगते ही बालकोनगर थाना प्रभारी अपने स्टाफ के साथ मौके पर पहुंचे। आरोपी नरेंद्र अनंत को गिरफ्तार कर मामले की जांच शुरू कर दी है।
यह हमेशा जो है अपनी पत्नी के ऊपर चरित्र शंका करता था। इसकी पत्नी इसे अक्सर यह कहती थी, जा घर से बाहर जा, जा काम धाम करना। तो ये ये सोचता था कि मुझे ये बाहर क्यों भेजना चाहती है, ज़रूर इसका किसी के साथ संबंध है। आए दिन मुझसे विवाद करती है और जेल भिजवाने का, MURDER करने का धमकी देती है। तो ये सुबह साढ़े पाँच बजे उठ करके उसके साथ इसी बात पर से पुनः विवाद किया और उसका बाल हाथ पकड़ करके आ, पलंग से नीचे उतारा और फर्श पर उसे पटक कर लोहे का तवा जो रोटी बनाने के में उपयोग में आता है उसमें हैंडल भी लगा हुआ था, उससे उसने ज़ोर ज़ोर से उसके सिर एवं कनपटी में वार कर चोट पहुंचाया है, गंभीर चोट आया है। और उसके पश्चात दाहिने हाथ से उसका गला भी दबाया है, जिससे उसकी मृत्यु हो गई है।
बताया जा रहा है कि एक माह पहले भी दोनों के बीच विवाद था। पत्नी को रॉड से हमला कर घायल कर दिया था। बालकोनगर थाना में शिकायत पर कार्रवाई कर जमानत के अभाव में जेल दाखिल किया गया था। MEDIA4SUPPORT के लिए ईश्वर राठिया की रिपोर्ट।